नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। होली की राख के रामबाण उपाय हमेशा पैसों में खेलोगे। दोस्तों, इस साल 2022 में 17 मार्च गुरुवार के दिन होलिका दहन का त्यौहार मनाया जाएगा और होली मनाई जाएगी उसके दूसरे दिन यानी कि 18 मार्च को। होली के पर्व में पूनम का जो ये दिन होता है, फाल्गुन पूर्णिमा का दिन, तमाम तरह के रोग दोष गरीबी को दूर करने वाली पूर्णिमा का व्रत जरूर करें। पूरे समय व्रत करने के समय संध्या के समय चांद की पूजा भी जरूर अवश्य करें। जीवन में जो भी शोक है, जो भी तकलीफ है, आज के दिन यह चांद तमाम तकलीफों को दूर कर देता है। होलिका जब भी जलाई जाती है दोस्तों, इस बार की होलिका दहन का जो समय है वो 17 मार्च को गुरुवार की रात्रि नौ बजकर बीस मिनट से रात्रि दस बजकर इकतीस मिनट तक का ये शुभ मुहूर्त होगा। इस समय के दौरान आप होलिका की पूजा कर सकते हैं, फल चढ़ा सकते हैं। जलती हुई होली में फल चढ़ाएं, उपाय करें, अक्षत चढ़ाएं, पुष्प चढ़ाएं, एक घी का दीपक आप होली माता को आप अर्पित करें। घर में थोड़ा सा घी लेकर जाएं, घर में कंडे लेकर जाएं, गाय के गोबर के जो बने हुए उपले होते हैं यानी कि कंडे, इन्हें जरूर लेकर जाएं। दोस्तों, गाय के गोबर के जो कंडे बनाए जाते हैं उसमें सारे ग्रहों के नाम से एक एक कंडा बनाया जाता है जो होली माता को अर्पित किया जाता है। इस दिन होलिका दहन के समय इसको होली को अर्पित करने से तमाम ग्रहों की तमाम तकलीफें दूर हो जाती है। होलिका दहन जब हो जाता है तब होलिका शांत हो जाती है। मतलब जब होलिका दहन वाली राख ठंड पड़ जाए तो आप होली की थोड़ी सी राख अपने घर में जरूर लेकर आएं और होली की जो ये भस्म है इसका तिलक घर के तमाम सदस्य जरूर अपने माथे पर लगाएं। तो आप के जीवन में, आपके घर में किसी भी प्रकार की कोई भी समस्याएं नहीं आएंगी। और अगर आप गरीबी में भी जीवन यापन कर रहे हैं तो अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता, यानी पैसों की बरसात हो जाएगी। माता लक्ष्मी की अपार कृपा आपके घर में बरसेगी। होलिका दहन की राख अगर आप थोड़ी सी लेकर आते हैं और अपने धन के स्थान पर रख देते हैं तो इतना पैसा आएगा कि आप संभाल नहीं पाओगे। रामबाण उपाय है ये। होली की राख के ये रामबाण उपाय आप करें तो पैसों में खेलोगे। जी हाँ दोस्तों, पैसों में खेलोगे और माता लक्ष्मी कृपा हमेशा बनी रहेगी। होलिका दहन की जो राख होती है बहुत ही पवित्र मानी जाती है, सभी तरह के संकट, सभी तरह के बाधाओं को दूर करने वाली मानी जाती है। होलिका दहन की जो राख होती है इसका सबसे ज्यादा महत्व है जीवन में, क्योंकि इस राख से आप जीवन की हर तरह की मुश्किलों से बच सकते हैं। भौतिक, आर्थिक और मन की उलझनों को समाप्त करने के लिए धन की चाहत, नौकरी, बिजनेस, व्यापार चल यानी कि नहीं चल रहा, रिश्तों में समस्याएं हैं, खटास है, नकारात्मक ऊर्जाओं का प्रकोप आपके घर में है, तब ऐसे में होलिका दहन की राख से छोटे-छोटे प्रयोग किए जाते हैं जो आपके घर की कठिनाइयों से आपको बाहर निकालेगा और मुश्किलों से बाहर निकालेगा और बचाए रखेगा।
तो रंगोत्सव इस बार मनाएँगे, लेकिन होलिका दहन यानी कि एक दिन पहले आप विशेष प्रयोग ज़रूर करें होलिका दहन के दिन। होली की रात तमाम तरह के प्रयोग किए जाते हैं ताकि जीवन की जो धन की समस्याएँ हैं वो समाप्त हो जाए। तो होली की राख यानी कि विशेष रूप से होली की राख ज़रूर अपने घर पर लेकर आए और धन के स्थान पर रखें तो आर्थिक तंगी से बाहर निकलेंगे और समस्याएँ भी दूर होंगी। आर्थिक तंगी से अगर आप परेशान हैं, माता लक्ष्मी जी की कृपा बरसेगी और भगवान श्री हरि की भी कृपा बरसेगी। इस दिन आप पहले तो पूजा पाठ करें विधिवत, क्योंकि पूर्णिमा तिथि भी है और होलिका दहन होली यानी कि विशेषकर इस दिन बहुत ही धूमधाम से मनाई जाएगी और बहुत ही शुभ दुर्लभ योग भी बन रहे हैं इस दिन। तो इस दिन आप विशेष रूप से गा, गाय को, कुत्ते को ज़रूर कुछ ना कुछ खिलाएँ और गरीब निर्धन को कुछ न कुछ दान भी करें। तो होली के दिन व्यापार में अगर उन्नत नहीं हो रही है तो एक छोटा सा प्रयोग किया जाता है। जब होलिका दहन होगी तो उसकी राख यानी कि होली की राख थोड़ा सा आपको लेकर आना है और लाल रंग के कपड़े में बांधकर धन के स्थान पर आपको रख देना है। आप व्यापारी हैं, आप गले में आप रख दें। आप गृहस्थ आश्रम में हैं तो धन के स्थान पर अलमारी तिजोरी पे रख दें तो धन को खींचती है यह राख। होली की राख धन को खींचती है। किसी भी तरह के नकारात्मक प्रभाव होगा तो वह समाप्त हो जाएगा। इसके साथ ही कई तरह के उपाय भी किए जाते हैं। होलिका दहन में आप गाय के उपलों की माला बनाई जाती है और इस माला में छोटे छोटे सात उपले होते हैं। अब रात के समय होलिका दहन तो होती है और होलिका माता को, होली माता को आप उनका प्रतीक मानकर जलाया जाता है। होली का दहन में हम कोशिश करते हैं कि घर की सारी बुरी बलाएँ जल जाए, घर में सुख शांति आए, समृद्धि आए और यहाँ पर हम विशेष रूप से उपलों को लकड़ी वहाँ पर होली माता को वहाँ पर रखते हैं और रात में जलाते हैं और शुभ मुहूर्त में जलाई जाती है होलिका। तो इस दिन मीठे पकवान भी बनाए जाते हैं, बहुत तरह के भोग भी लगाए जाते हैं। क्योंकि हम बात कर रहे हैं होली की राख की, जी हाँ, होली की राख जो कि रामबाण इस दिन उपाय जो हम आपको बताएँगे और हमेशा आपको पैसों की किल्लत नहीं झेलनी पड़ेगी। इस राख का कौन सा प्रयोग करें कि जीवन में सारी खुशियाँ लौट कर आए। होलिका दहन फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि के दिन मनाई जाती है और उसके अगले दिन रंगोत्सव वाली होली मनाई जाती है। इस दिन शत्रुता भूलकर आप गल यानी कि गले लगते हैं एक दूसरे के साथ, तो होली के दिन विशेष रूप से प्रयोग करने से विशेष रूप से लाभ मिलेगा। होली की राख थोड़ी सी लेकर आए और अपने मुख्य दरवाजे पर आप यानी कि रख दें, तो इससे घर में निगेटिविटी कभी नहीं आती है, घर में सुख शांति हमेशा बनी रहती है। अगला एक और आप उपाय करें, आप जब होली शांत हो जाए तो होली की राख आप किसी भी कागज वगैरह में आप रख लें और लेकर आए, उसकी पुड़िया बना लें और उसे लेकर आकर आप अपने धन के स्थान पर छुपा के रख दें। धन के स्थान पर रखने से धन की कमी नहीं होगी, माता लक्ष्मी कृपा हमेशा भरी बनी रहेगी। या फिर आप चाहें तो आप होली की राख को पुड़िया में या फिर किसी कपड़े में बांधकर छोटे से कागज में आप बांधकर अपने पर्स में भी रख सकते हैं, धन के स्थान पर भी रख सकते हैं, या फिर चाहें तो आप अपने घर के ईशान कोण में भी रखें तो घर में सदैव सकारात्मक ऊर्जा का वास रहता है। होली की राख बहुत पवित्र मानी जाती है। होली की राख जब शांत हो जाए तो आप इसे लेकर आए और अपने पूरे घर के सदस्यों के माथे पर लगाएं तो कहते हैं बुरी बलाएं दूर हो जाती है, नजर दोष, तंत्र मंत्र बाधाओं से मुक्ति मिलती है। थोड़ी सी राख जरूर आप लेकर आएं और आप अपने धन के स्थान पर तो जरूर रखिएगा, विशेषकर बहुत लाभकारी होती है। तो ये आप जो होली की राख होती है, रामबाण उपाय, ये छोटे छोटे उपाय जरूर करें तो विशेष लाभ होगा। या फिर आप चाहें तो जैसे मान लीजिए कि आपके घर में कोई लंबे समय से बीमार चल रहा है, बीमारी शांत नहीं, खत्म ही नहीं हो रही है या फिर खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही, तो होली की राख लेकर आएं और उनके ऊपर से सात बार उल्टे बार लें इस राख को और आप फिर थोड़ा सा राख उनको खिला दें और बाकी बचे हुए राख आप कहीं बाहर फेंक दें। रामबाण उपाय है ये, कभी भी यानी कि लंबे समय से चली आ रही बीमारी भी खत्म हो जाएगी और स्वस्थ रहेंगे और अनेक प्रकार के धन लाभ होंगे। अगर मान लीजिए नौकरी, बिजनेस, व्यापार, कारोबार में आपको उपलब्धि या फिर कामयाबी नहीं मिल पा रही, आप चाहते कि खूब सारा धन हो, माता लक्ष्मी कृपा बरसे, तो होली की राख आपको थोड़ी सी लेकर आना है और आपको क्या करना है, या फिर आप चाहें तो एक रुपए का सिक्का लेकर जाएं और होली की राख में रख दें और होली की राख और एक रुपए का सिक्का दोनों को आप लेकर आएं और किसी कपड़े में बांधकर अपने धन के स्थान पर तिजोरी में, अलमारी पे रख दें, जहां पर आप पैसा रखते हैं, जहां पर आप यानी कि सोने चांदी रखते हैं, गल्ले पे या बिजनेस व्यापार कारोबारी है तो गल्ले पे रख दें, वहां पर रख दें। इतना धन आएगा कि आप संभाल नहीं पाओगे, हमेशा पैसों से खेलोगे, हमेशा आपके घर में पैसा भरा रहेगा, माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा बरसेगी। दोस्तों होली की राख का यह प्रयोग जरूर करें, विशेष लाभ होगा। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय मां लक्ष्मी।